तू रख हौसला वो मंज़र भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। थक हार के ना रुकना है मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी, मिलने का मज़ा भी आएगा। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 6 जून और आज के जो भी लेटेस्ट करेंट अफेयर्स की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बने हैं इस वीडियो में आपके लिए लेकर आ गया हूं। साथ ही साथ क्वेश्चन से रिलेटेड जो एक्स्ट्रा फैक्ट्स हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो भी सारे क्वेश्चन में डिस्कस करूंगा। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में करेंट अफेयर्स की इंपॉर्टेंट क्विज उसको आपको सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना, जैसा कि आप डेली करते आए हैं। और इस वीडियो की Pdf फाइल डाउनलोड करने के लिए दोस्तों वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, आप वहाँ जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही जो लोग चैनल पर पहली बार विजिट करें चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही जो बगल में बेल आइकन है घंटी उसको ऑन कर लें ताकि आपको मॉर्निंग में दोस्तों इसी टाइम पे Daily current affairs की वीडियोस मिलती रहे। और दोस्तों प्लीज़ वीडियो पसंद आने पर लाइक इसे जरूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। एक लाइक तो बनता है दोस्तों आपके लिए, इतनी मेहनत करता हूँ उत्साहवर्धन करने के लिए। तो पहला क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में आरबीआई का नया डिप्टी गवर्नर किसे नियुक्त किया गया? देखिए दोस्तों हाल ही में जो तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का नया उप गवर्नर एम के जैन जी को नियुक्त किया गया। देखिए दोस्तों ये जो है तो आईडीबीआई बैंक में प्रबंध निदेशक और सीईओ पद पर ये थे अभी, और इन्होंने जो दोस्तों एस एस मुद्रा का स्थान ले गए, ठीक है। और हम आपको बता दें दोस्तों कि जैन की नियुक्ति के साथ आरबीआई के उप गवर्नर बैंकरों के लिए इस पद पर एक वाणिज्यिक बैंकर की नियुक्ति की परंपरा पर बना हुआ है। हम आपको बताया दोस्तों कि जो आरबीआई उप गवर्नर है जैन को तीन साल की अवधि के लिए नियुक्त किया गया है, ठीक है। और वर्तमान में जो दोस्तों आरबीआई के वर्तमान गवर्नर हैं वो हैं उर्जित पटेल, ठीक है, उर्जित पटेल चौबीसवें नंबर के। और हम आपको बताया दोस्तों जो आरबीआई के और उप गवर्नर है, तीन और उप गवर्नर रहते हैं, N S Vishwanath, V Acharya, B P Kanungo और जो अभी नए नियुक्त किए गए हैं वो एम के जैन, ठीक है। और हम आपको बताया दोस्तों कि जो आरबीआई की स्थापना हुई थी वो हुई थी एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को पाँच करोड़ रुपए की पूंजी के साथ। हम आपको और बताया दोस्तों एक, एक एक्स्ट्रा फैक्ट्स ही आरबीआई की जो है तो अनुशंसा जो है तो कब की गई थी, हिल्टन आयोग की अनुशंसा पर जो है तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का राष्ट्रीयकरण एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को किया गया था और इसका जो हेडक्वार्टर है दोस्तों वो है मुंबई में। और एक काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इससे पूछा जाता है एसएससी और रेलवे एग्जाम में, आरबीआई के प्रथम गवर्नर कौन थे? तो आरबीआई के जो प्रथम गवर्नर थे दोस्तों वो थे ओसबॉर्न स्मिथ। और वहीं एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट आपको बताता हूँ, स्वतंत्रता के समय जो आरबीआई के गवर्नर थे दोस्तों वो थे सी डी देशमुख, लेकिन आरबीआई के जो प्रथम गवर्नर थे दोस्तों वो थे ओसबॉर्न स्मिथ, ठीक है। और जो स्वतंत्रता के समय कौन थे, सी डी देशमुख, ठीक है। तो हाल ही में आरबीआई का नया डिप्टी गवर्नर यानी उप गवर्नर किसको नियुक्त किया गया है? ये नियुक्त किया गया है एम के जैन जी को। और जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट्स आपको बताया हूँ दोस्तों वो सारे नोट कर लीजिए, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ऐसे ही सारे क्वेश्चन मैं डिस्कस करूँगा, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। केंद्र सरकार ने गन्ना किसानों को राहत प्रदान करने के लिए कितने हज़ार करोड़ रुपए का जो है तो राहत पैकेज करने की घोषणा की है? देखिए दोस्तों केंद्र सरकार ने गन्ना किसानों को राहत प्रदान करने के लिए आठ हज़ार, ठीक है, आठ हज़ार करोड़ रुपए की पैकेज की घोषणा की है। देखिए दोस्तों, केंद्र सरकार ने गन्ना किसानों को राहत प्रदान करने के लिए उनकी देनदारियों को दूर करने के उद्देश्य से आठ हज़ार करोड़ रुपए के अधिक के पैकेज की घोषणा की है। सरकारी अधिकारी के अन, के अनुसार जो तो पैकेज में तीन तत्व शामिल हैं, थर्टी एम एल टी, ठीक है, यानी लाख मीट्रिक टन चीनी का एक बफर स्टॉक जो तो बारह हज़ार करोड़ रुपए के साथ बनाया जाएगा, ठीक है। और इसमें जो तो सरकार ने जो है तो चीनी की न्यूनतम कीमत उनतीस रुपये प्रति किलोग्राम तय कर दी है, जिससे गन्ना किसानों के बकाया भुगतान किया जा सकेगा। तो केंद्र सरकार ने गन्ना किसानों को राहत प्रदान करने के लिए कितने हज़ार करोड़ रुपए के पैकेज की घोषणा की है? दोस्तों आठ हज़ार करोड़, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, उस तैराक का नाम क्या है जिसका उद्देश्य प्रशांत महासागर को तैरकर पार करने का पहला व्यक्ति बनना है? तो देखिए दोस्तों, उस तैराक का जो नाम है वो है बेन लेकोमैट, ठीक है। बेन लेकोमैट जो है दोस्तों, ये एक फ्रांसीसी तैराक हैं, ये जापान से निकल चुके हैं, जिसका उद्देश्य प्रशांत महासागर को तैरकर पार करने वाले पहले व्यक्ति बनना है। देखिए दोस्तों, जो बेन लेकोमैट है छः महीने से अधिक समय तक आठ घंटे तक तैर तैरेंगे, जैसा कि अमेरिका के पश्चिमी तट की ओर बढ़ेंगे। और वह जो है तो दोस्तों जलवायु परिवर्तन के लिए जागरूकता बढ़ाने की उम्मीद कर रहे हैं, ठीक है। वैज्ञानिकों की एक टीम लगभग 8,850 किलोमीटर तैरने के दौरान अनुसंधान जो है तो करेगी, ठीक है। और हम आपको बता दें दोस्तों, जो प्रशांत महासागर है विश्व का सबसे बड़ा और गहरा महासागर है, ठीक है। तो उस तैराक का क्या नाम है जिसका उद्देश्य प्रशांत महासागर को तैरकर पार करने का पहला व्यक्ति बनना है? एक फ्रेंच तैराक बेन लेकोमैट, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किसानों की आय बढ़ाने के लिए सरकार ने किस अभियान का आयोजन किया है? दोस्तों किसानों की आय बढ़ाने के लिए जो तो केंद्र सरकार ने कृषि कल्याण अभियान का जो है तो आयोजन किया है। देखिए दोस्तों, सरकार ने कृषि कल्याण अभियान के शुभारंभ की घोषणा की है, जिसके तहत चुनिंदा गांवों के किसानों को कृषि तकनीकी में सुधार और उनकी आय बढ़ाने के तरीकों पर सहायता और सलाह दी जाएगी। और हम आपको बता दें दोस्तों, 2022 तक किसानों की आय को दोगुना करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दृष्टिकोण के साथ कृषि मंत्रालय ने 1 जून से 31 जुलाई 2018 तक कृषि कल्याण अभियान शुरू किया है। कब से? 1 जून से 31 जुलाई तक। हम आपको बताया दोस्तों कि जो वर्तमान में भारत के कृषि मंत्री हैं वो है राजा राधा मोहन सिंह, ठीक है। और इसके साथ साथ दोस्तों कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय जो है तो भारत सरकार की शाखा है। तो किसानों की आय बढ़ाने के लिए केंद्र सरकार ने किस अभियान का आयोजन किया है? कृषि कल्याण अभियान का, जो कि 1 जून से 31 जुलाई तक इस अभियान की शुरुआत होगी, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। विश्व पर्यावरण दिवस 2018 की थीम क्या थी? देखिए दोस्तों, अभी जो है तो आज 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। तो इस वर्ष की जो थीम थी दोस्तों वो थी बीट प्लास्टिक पॉल्यूशन। देखिए दोस्तों, विश्व पर्यावरण दिवस संयुक्त राष्ट्र का हमारे पर्यावरण की सुरक्षा के लिए विश्वव्यापी जागरूकता और कार्रवाई को प्रोत्साहित करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण दिन है। चूँकि दोस्तों यह उन्नीस सौ चौहत्तर में शुरू हुआ था, यह सार्वजनिक पहुंच के लिए एक वैश्विक मंच बन गया है जो सौ से अधिक देशों में व्यापक रूप से मनाया जाता है। और दोस्तों पृथ्वी का ख्याल रखने के लिए कुछ करने के लिए विश्व पर्यावरण दिवस लोगों का दिन है।
विश्व पर्यावरण दिवस हर साल जो तो पाँच जून को मनाया जाता है दोस्तों, और प्रत्येक विश्व पर्यावरण दिवस का एक विशेष जो है तो तहत मनाया जाता है, जो विशेष रूप से पर्यावरण चिंता पर जो है तो केंद्रित रहता है। और विश्व पर्यावरण दिवस 2018 की थीम क्या थी? तो दोस्तों बीट प्लास्टिक पोल्यूशन, ठीक है। और विश्व पर्यावरण दिवस प्रतिवर्ष को पाँच जून को मनाया जाता है, 1974 से शुरू हुआ था, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं दोस्तों कल की क्विज का आंसर जो है तो कल मैंने क्वेश्चन पूछा था हाल ही में स्पेन के नए प्रधानमंत्री यानी प्राइम मिनिस्टर के रूप में किसने शपथ ली है, तो 99% लोगों ने इसका राइट आंसर दिया था। दोस्तों इसका आंसर है पेड्रो संचेज, ठीक है। हाल ही में जो तो स्पेन के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसने शपथ ग्रहण की है? पेड्रो संचेज। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। अब देख लेते हैं दोस्तों आज की करेंट अफेयर्स का जो क्वेश्चन है, तो हाल ही में जो है तो किसे डीआरडीओ का अध्यक्ष का अतिरिक्त प्रभार मिला है? दोस्तों हाल ही में डीआरडीओ का अध्यक्ष के अतिरिक्त प्रभार किसे मिला है? आपके पास ऑप्शन है संजय मित्रा, एस क्रिस्टोफर, संजय शर्मा, कोई नहीं। जरूर कमेंट करिएगा। देखते तो तीस हज़ार लगभग थर्टी थाउजेंड लोग हैं, लेकिन कमेंट केवल पाँच सौ छः सौ आ रहे हैं। तो मैं इस बार उम्मीद करता हूं कि आप लोग जो है तो एक हज़ार कमेंट ज़रूर करेंगे। तो कमेंट जब देखते हैं दोस्तों तो प्लीज़ कमेंट भी कर दिया करिए, उससे हमारा उत्साहवर्धन बढ़ता है। और वीडियो लाइक ज़रूर कर दिया करिए, उसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दीजिए ताकि और लोगों की हेल्प हो सके। और यदि आपने कल की यानी पाँच जून की वीडियो नहीं देखी तो यहाँ पे जस्ट प्ले होगी, आप देख सकते हैं। और आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर Daily current affairs की वीडियो इसी टाइम पे देख सकते हैं दोस्तों। और प्लीज़ वीडियो डेली देखा करिए, क्योंकि मैं काफ़ी इंपॉर्टेंट जानकारी आपके लिए लेकर आता हूँ। तो I hope आप आज आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों कल की वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम, ऑल द बेस्ट.